Hello and welcome to study twenty four H R. तो स्वागत है आप सभी का हमारे History के सेशन में। तो History के सेशन में हम लोग डिस्कस कर रहे थे गवर्नर जनरल्स और वाइसराइज को, ठीक है। गवर्नर जनरल और वाइसराइज को हम लोग डिस्कस कर रहे थे। तो हमने लॉर्ड मिंटो तक हमने चीज़ों को डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो इसी क्रम में हमारा लॉर्ड मिंटो के बाद जो viceroy आता है वो है लॉर्ड हार्डिंग, और टेन्योर रहता है इसका 1911 से लेके 1916 के बीच में, ठीक है। तो इसके टेन्योर में जो सबसे पहला इम्पोर्टेंट काम हुआ, पहले भारत की जो राजधानी थी क्या हुआ करती थी, बंगाल हुआ, हुआ करती थी। 1911-12 के समथिंग में जो भारत की राजधानी है वो बंगाल से लेके आई गई दिल्ली में, बंगाल के कोलकाता से, है ना। राजधानी कोलकाता से लेके कहाँ आई गई, दिल्ली स्थानांतरित की गई, ठीक है, 1912 के समथिंग में, ठीक है। और जब जो राजधानी है उसकी शिफ्टिंग चल रही थी, कोलकाता से लोग दिल्ली आ रहे थे, अंग्रेज़ लोग, उसी क्रम में जो viceroy लॉर्ड हार्डिंग है वो भी जब दिल्ली की तरफ आ रहा था तो दिल्ली में उसके काफिले पे फेंका गया बम, ठीक है। और ये बम किसने फेंका, रास बिहारी बोस ने। रास बिहारी बोस ने। रास बिहारी बोस लीडर थे, है ना। कुछ चार पांच लोगों ने प्लानिंग प्लॉटिंग की थी, जैसे हनुमंत राय, हनुमंत राव थे, ओमचंद थे, ठीक है। रास बिहारी बोस क्या हुआ, भागने में सफल हो गए, बट इन लोगों को पकड़ लिया गया और इन लोगों को लेटर उन फांसी दे दी गई, ठीक है। दूसरा जो मेजर काम हुआ इनके टाइम पे, जॉर्ज पंचम भारत आए और इनके स्वागत में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, है ना। आ, आप जब दिल्ली में जाओगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा एक जगह जिसका नाम है किंग्सवे कैंप, ठीक है, बड़ी प्रोमिनेंट जगह है जीटीबी नगर के पास में। उस जगह का नाम किंग्सवे कैंप क्यों है, ठीक है, किंग्सवे क्यों कहते हैं? क्योंकि आ, यही वो रास्ता था जहाँ से जो जॉर्ज पंचम थे उनका काफिला होके निकला था, ठीक है, इसी वजह से इस जगह को किंग्सवे के नाम से जाना जाता है। बाद लेटर ऑन आज़ादी के बाद यहाँ पे बहुत सारे जो रिफ्यूजीज थे पाकिस्तान से जो इंडिया आए थे, है ना, वो आके बस गए, इस वजह से इसको कह, कहा जाने लगा किंग्सवे कैंप कहा जाने लगा, ठीक है। तो दिल्ली में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया जॉर्ज पंचम के स्वागत में। इसके अलावा एक जो सबसे बेस्ट काम इसके टाइम पे माना जाता है कि भाई ये काम हुआ इसके टाइम पे, यहाँ पे 1913 में एक संकल्प पत्र जारी किया गया ब्रिटिश सरकार की तरफ से, पत्र जारी किया गया और जिसमें कहा गया कि भाई भारत से निरक्षरता यानी कि इलिटरेसी को ख़त्म करना जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट का लक्ष्य है, ठीक है। इसके अलावा 1916 में आपको पता होगा कि क्या हुआ था 1916 में। 1916 में बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की नींव रखी गई थी, स्टार्ट किया गया था बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को। तो जब इसका इनॉग्रेशन हुआ तो इसके इनॉग्रेशन के लिए किसको बुलाया गया था? लॉर्ड हार्डिंग को बुलाया गया था। और बीएचयू किसने बनवाया था? मदन मोहन मोहन मालवीय ने, सॉरी, ठीक है। तो ये लॉर्ड हार्डिंग का कुल मिला के कार्यकाल है 1911 से 1916 के बीच में ये हम भारत के जो है viceroy रहे। और जो मेजर काम हुआ, राजधानी जो कोलकाता से दिल्ली लेके आई गई, शिफ्ट किया गया राजधानी को। और जब ये शिफ्ट कर रहे थे तो उसी क्रम में रास बिहारी बोस ने इनके ऊपर बम फेंका, बच गए, रेस्क्यू कर गए और सारे लोग मारे गए, है ना। बट जो हमला था वो असफल रहा और रास बिहारी बोस जो थे भाग गए, बट उनके जो साथी थे हनुमंत राव और ओमचंद जैसे, उनको पकड़ लिया गया और फांसी दे दी गई। इसके अलावा जॉर्ज पंचम जो ब्रिटेन के किंग थे उस टाइम पे, वो भारत आए और इनके स्वागत में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, ठीक है। इसके अलावा जो मेजर काम हुआ, जो एक पॉजिटिव काम बोला जाता है इनका, कि 2013 में एक संकल्प पत्र लाया गया जिसमें कहा गया कि भारत से जो है निरक्षरता, इलिटरेसी को बिल्कुल ख़त्म कर देना है। इसके अलावा भारत बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, इसकी जो आधारशिला है, जो नींव है, वो इन्हीं के टाइम पे रखी गई और इसी की नींव रखने के लिए किसको बुलाया गया? viceroy लॉर्ड हार्डिंग को बुलाया गया, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए इसे।
हमारे नेक्स्ट viceroy थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। 1916 से लेके 1921 तक ये भारत के viceroy रहे और इनके काम, इनके टाइम पर जो काम हुए उनको डिस्कस कर लेते हैं। पहला जो इम्पोर्टेंट काम वो ये हुआ कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार 1919 में ये लाए गए, ठीक है। और इसके तहत क्या थी, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली है ना, कि मुसलमान मुसलमानों को वोट करेंगे, हिंदू हिंदुओं को वोट करेंगे, ऐसी जो प्रथा इलेक्शन की चलाई गई। इसके अलावा प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया, प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया। अब देखो सबसे फनी वे, सब, सबसे फनी था ये प्रांतों में द्वैध शासन। एक तरफ इसको पॉजिटिव चीज़ माना जा रहा था कि भाई चलो थोड़ा ही सही, बट भारतीयों को रूल करने के लिए कुछ हिस्सा तो दिया गया। द्वैध शासन क्या था कि भाई दो तरह की सरकारें होंगी इंडिया में, एक वो सरकार होगी जो चुन के आएगी जनता के द्वारा, और एक सरकार होगी वही जो अंग्रेज़ों की रहती है, गवर्नर होगा किसी स्टेट का और उसकी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल होगी वो लोग, ठीक है। तो इस तरह का एक सरकारी ढांचा इसमें बनाने का दिया गया इसमें मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में। अब देखो कैसे कैसे मुद्दे दिए गए, ठीक है। दो तरह की सरकार थी एक स्टेट में, गवर्नर और दूसरी तरफ थी चुनी हुई सरकार। अब कैसे यहाँ पे दिखाना चाहते थे अंग्रेज की भाई देखो अंग्रेज जो इंडियन है वो शासन नहीं चला सकते, ठीक है। अब सरकार जब दो हिस्सों में बटेगी तो बंटवारा होगा, काम होगा। अब देखो चुनी हुई सरकार को दे दिया खेती, कृषि, ठीक है, और गवर्नर ने अपने पास रख लिया सिंचाई, इरिगेशन। अब बताओ बिना सिंचाई बिना इरिगेशन के कृषि पॉसिबल है क्या? तो प्लान उनका ये था कि इनको दे देते हैं कृषि, खेती दे देते हैं, बाद में जब ये सिंचाई के लिए कहेंगे, इरिगेशन के कहेंगे, इसको मना कर देंगे और क्या खेती क्या हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। बाद में हम लोगों से कहेंगे देखो हमने तो आपको मौका दिया था सरकार चलाने का, बट आप लोगों को सरकार चलानी नहीं आती है।
है ना। तो इस तरह का जो पॉलिटिक्स है वो अंग्रेज़ों की तरफ से खेली गई प्रांतों में द्वैत शासन देके। लेकिन कुछ भी हो, एक मायने में अंग्रेज़ों का ये जो प्लान है वो फेल कर गया और जो चुने हुए मेंबर्स थे उन्होंने सरकार को चला के दिखाया इतनी विकट परिस्थितियों के बीच में भी, ठीक है। तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कब आए थे? 1919 में। इसके थ्रू क्या किया गया? प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया, ठीक है। इसके अलावा रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट इन्हीं के टाइम पे आया रॉलेट एक्ट 1919 में। और रॉलेट एक्ट क्या कहता था कि ब्रिटेन की गवर्नमेंट, ब्रिटेन की जो अधिकारी थे उनको ये अधिकार मिल जाता था कि वो बिन किसी को भी, किसी इंडियन को बिना किसी वारंट के अरेस्ट कर सकते हैं, उनके घर की तलाशी ले सकते हैं आधी रात को भी, यानी कि कोई वारंट वगैरह की ज़रूरत नहीं थी, है ना, उनको बस ऐसे ही तलाशी ले सकते थे। तो इसलिए इसको काला कानून कहा गया, इसके, इसका बहुत ज़्यादा विरोध हुआ था। तो रॉलेट एक्ट 1919 में आया, किसके काल में आया? जो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे इनके काल में। इसके अलावा जो सबसे मेजर घटना उनके टाइम पे हुई वो हुई थी जलियांवाला बाग, ठीक। और ये घटना हुई थी 13 अप्रैल 1919 में, यानी कि तेज बहादुर सप्रू और सैफुद्दीन किचलू की जब गिरफ्तारी हो गई तो पंजाब के बहुत बड़े लीडर माने जाते थे सैफुद्दीन किचलू और तेज बहादुर सप्रू। जब इनको अरेस्ट कर दिया गया तो बैसाखी के टाइम पे, बैसाखी का टाइम भी था, बैसाखी भी थी, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे गैदर होने लगे। मेन पर्पज़ जो था उनका इकट्ठा होने का बैसाखी ही थी, बट बाद में जब वहाँ गैदरिंग हो गई तो लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। तो जो भीड़ वहाँ बैसाखी मना रही थी और हल्की फुल्की बातचीत कर रही थी कि तेज बहादुर सप्रू को या सैफुद्दीन किचलू को गलत अरेस्ट किया गया है, तो जनरल डायर की लीडरशिप में बहुत सारी आर्मी वहाँ पे आ गई जलियांवाला बाग में, और उस बाग को चारों तरफ से कॉर्डन ऑफ कर लिया गया, घेर लिया गया और अंधाधुंध गोलियाँ चलाई गई जनरल डायर, ठीक है। बहुत सारे लोग मारे गए। अब ऐसा अनुमान, अनुमान किया जाता है कि कम से कम 4 से 5 हज़ार लोग मारे गए थे। कांग्रेस की रिपोर्ट कहती है कि भाई 3000 लोग मारे गए थे और ब्रिटेन के लोग कहते हैं कि भाई 1000 लोग मारे गए थे, ठीक है। तो जलियांवाला बाग इनके काम पे हुआ। बाद में जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया तो जनरल डायर को बाद में क्लीन चिट भी दे दी गई थी और एक कमीशन बनाया गया था, हंटर हंटर आयोग जिसने जांच करी इस कमीशन की और जनरल डायर को एकदम फ्री सेट फ्री कर दिया गया, ठीक है। इसके अलावा जो और काम इसके टाइम पे हुए, असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन हुआ। कब हुआ? एक अगस्त 1920 से ये आंदोलन शुरू हुआ। तो शुरू इनके समय में हुआ था, लेकिन जो एंड हुआ था viceroy रीडिंग के टाइम पे हुआ था। और ये जो असहयोग आंदोलन है, एक पहला नेशनल लेवल का एक मूवमेंट था गांधी जी के द्वारा चलाया हुआ। बाद में ये फेल कर दिया गया, फेल कर गया और इसको रोक दिया गया जब चौरी चौरा की घटना हो गई, ठीक है। पाँच फरवरी 1922 को जो गांव वाले थे, है ना, कुछ लोग थे, उन्होंने गोरखपुर के चौरी चौरा नामक जगह पे एक पुलिस स्टेशन है उस पर अटैक कर दिया और उसमें बाईस, इक्कीस बाईस पुलिस वाले मारे गए थे। तो गांधी जी ने, गांधी जी क्या थे, नॉन वायलेंट, है ना, अहिंसा को सपोर्ट करते थे। तो उन्होंने जब इसको वायलेंट होते देखा तो उन्होंने इससे विड्रॉ कर लिया कि भाई मैं आंदोलन को ख़त्म कर रहा हूँ। तो असहयोग आंदोलन के टाइम पे शुरू हुआ। इसके अलावा खिलाफत आंदोलन 1919 में इन्हीं के टाइम पे शुरू हुआ। खिलाफत आंदोलन की मेन वजह क्या थी कि भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो जो टर्की था वो ब्रिटेन के अगेंस्ट लड़ रहा था। बाद में जो टर्की है वो हार जाता है, ठीक है। तो टर्की पे जो पहले रूल करता था वो खलीफा रूल करता था, है ना। तो जब ब्रिटेन जीत गया इस वॉर में, टर्की हार गया, सरेंडर कर दिया उसने, तो ब्रिटेन जो था उसने अपने रूल इस पर थोप दिए और कहा कि भाई कोई खलीफा वलीफा नहीं होगा आज के बाद तुम्हारे यहाँ पे, ठीक है। अब जो खलीफा था वो सिर्फ टर्की को रूल नहीं करता था, वो पूरे जो दुनिया भर के मुसलमान थे उनके लिए एक आइडियल था, उनके लिए वर्शिप करने वाली चीज़ थी, वो पर्सन था जिसकी वो वर्शिप करते थे, उसके आदेशों को मानते थे। तो जब ये पद ख़त्म किया गया खलीफा का, तो हमारे यहाँ भारत में मुसलमानों ने इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने देखा कि भाई ये तो मौका है एक तरह का कि भाई जो मुसलमान पहले कम जुड़े हुए थे मुस्लिम, है ना, मुस्लिम लीग की वजह से, है ना, मुस्लिम लीग ने मुसलमानों को और हिंदुओं को बांट दिया था, है ना। तो जो मुसलमान बहुत कम मात्रा में जुड़े थे जो नेशनल मूवमेंट से, उन्होंने कहा इनका सपोर्ट लेने के लिए ज़रूरी है कि भाई इसको कर देते हैं हम लोग सपोर्ट। तो गांधी ने खिलाफत आंदोलन का जो था सपोर्ट किया और इसका फल उनको ये मिला, परिणाम ये हुआ कि जो असहयोग आंदोलन है उसमें मुसलमानों ने, हमारी मुस्लिम कम्युनिटी ने बहुत बढ़ चढ़ के गांधी जी का साथ दिया, ठीक है। तो खिलाफत आंदोलन इनके साइड टाइम पे हुआ। इसके अलावा बहुत सारे आयोग बनाए गए, एक सैडलर आयोग भी बनाया गया था, सैडलर आयोग बनाया गया। किसके लिए? शिक्षा के लिए बनाया गया था। और ये कब बनाया गया था सैडलर आयोग? 1900 ये बनाया गया था 1917 के समथिंग में सैडलर आयोग। सैडलर आयोग कहता था भाई शिक्षा से रिलेटेड था और इसने बोला था कि भाई जो क्लास ट्वेल्थ है उसको बोला जाए, क्लास ट्वेल्थ तक की जो एजुकेशन है उसको बोला जाएगा स्कूल एजुकेशन, और क्लास ट्वेल्थ की एजुकेशन के बाद ही आप जो है यूनिवर्सिटी या कॉलेज की जो एजुकेशन है हासिल कर सकोगे। जब तक आप क्लास ट्वेल्थ क्वालिफाई नहीं करोगे आपको कॉलेज में नहीं जाने दिया जाएगा। और जो डिग्री है कॉलेज से जो मिलने वाली बैचलर डिग्री है उसकी जो ड्यूरेशन होगी वो तीन साल होगी। तो आज भी आप जो देखते हैं ना, क्लास ट्वेल्थ के बाद ही हमको ग्रेजुएशन में जाना होता है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं इसी सैडलर कमीशन, सैडलर आयोग की सिफारिशों का नतीजा है। आपने ये भी देखा होगा आज, आज भी बहुत सारी जो डिग्रियां हैं वो तीन साल की होती हैं, ठीक है। सैडलर आयोग की जो कमीशन, जो रिपोर्ट है उसी का ये नतीजा है, ठीक है। इसके अलावा इसके कार्यकाल में एक जो इम्पोर्टेंट काम हुआ कि डी के कर्वे एक बड़े समाज सुधारक थे, इन्होंने भारत में पहला महिला विश्वविद्यालय खोला, पहला महिला विश्वविद्यालय खोला, ठीक है। तो ये था हमारे लॉर्ड चेम्सफोर्ड का कार्यकाल, ठीक है। काफ़ी सारी हैपनिंग जो है इंसिडेंट यहाँ पे हुए, ठीक है। एक बार इसको रिवाइज करते हैं। लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ठीक है, 1916 से 1921 तक ये भारत के viceroy रहे और इनके टाइम पे जो भारत राज्य सचिव थे, क्या नाम था उनका, भारत राज्य सचिव का, भारत सचिव, इनका नाम था मॉन्टेग्यू, ठीक है, मॉन्टेग्यू। तो इन्हीं के काल में आया मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड का सुधार, है ना, 1919 में, क्योंकि मॉन्टेग्यू कौन थे, भारत सचिव थे, और चेम्सफोर्ड कौन थे, viceroy थे। तो इन्हीं के द्वारा जो एक सेट ऑफ बिल्स था उसको बोला गया भाई मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। इसके अलावा जिसकी सबसे खास बात थी वो क्या थी, प्रांतों में, स्टेट्स में डुअल गवर्नमेंट को थोपना, है ना। दो तरह की गवर्नमेंट होगी, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी और एक अंग्रेजों की गवर्नमेंट होगी। अंग्रेजों की गवर्नमेंट में कौन होते थे, यही इंडियन सिविल सर्विस जो आज आई ए एस के नाम से जाने जाते हैं। इसके अलावा जो सबसे ऊंचे पद पे होता था वो गवर्नर होता था, है ना। इसके अलावा एक होती थी इलेक्टेड गवर्नमेंट, है ना, ऐसे भारतीय जो चुन के आते हैं, ठीक है। अब इन दोनों को बराबर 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 तो नहीं कहेंगे, खैर राइट बांट दिए गए कि भाई गवर्नर के अंडर ये चीज़ें होंगी और चुनी गवर्नमेंट है उसके अंडर ये सब चीज़ें होंगी, है ना। और चीज़ों का बंटवारा इस तरह से किया गया कि जो चुनी हुई गवर्नमेंट है, इलेक्टेड गवर्नमेंट है, वो हमेशा जी हुजूरी करती रहे अंग्रेज़ों की गवर्नमेंट की। जैसे मान लो एग्रीकल्चर दे दिया गया चुनी हुई गवर्नमेंट को और इरिगेशन सिंचाई दे दी गई जो हमारी अंग्रेज़ों की गवर्नमेंट थी उसको, है ना। अब क्या है, खेती दे दी आपने, अब बीज बो दिए किसान ने, अब उस खेती को में से बीज में से अगर पेड़ बनाना है, पेड़ उगाना है तो किसकी ज़रूरत होगी? सिंचाई की ज़रूरत होगी। अब चुनी गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करती घूम रही गवर्नर से कि प्लीज़ पानी दे दीजिए, अदरवाइज़ खेती बर्बाद हो जाएगी, ठीक है। तो बाद में अंग्रेज़ों का प्लान यही था कि इनको खेती दे देते, खेती किसानों की बर्बाद होगी, क्योंकि खेती ही उस समय जो था मेन साधन था आजीविका का भारतीय लोगों की। तो उन्होंने कहा खेती दे देते हैं इनको, खेती बर्बाद होगी, बाद में बोल देंगे देखो आप लोगों को गवर्नमेंट चलाने का मौका दिया था, आपसे चलती नहीं है, अब हम चलाएंगे, ठीक है। बट ऐसी कठिन परिस्थितियों में भी हमने सरकार, जो सरकार है उसने काम करके दिखाया, ठीक है। इसके अलावा रॉलेट एक्ट 1919 में लेके आया गया, और रॉलेट एक्ट क्या कहता था कि भाई ना, इसकी एग्जैक्ट डेट हम याद रख लेते हैं, 19 मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट लेके आया गया। और ये कहता था कि भाई अगर ब्रिटिश, ब्रिटेन के अधिकारी, है ना, अंग्रेज सरकार के अधिकारी चाहें तो किसी भी पर्सन को बिना किसी वारंट के अरेस्ट कर सकते हैं, उसके घर की तलाशी ले सकते हैं, उसके घर को, घर को घेर सकते हैं और उसको घर में नज़रबंद कर सकते हैं। यानी कि कुल मिला के अब हर पर्सन को डर के रहना होगा, अदरवाइज किसी ने भी मूवमेंट चलाने की किसी तरह की कोशिश करी तो रॉलेट एक्ट के थ्रू उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा, उसके घर को घेर लिया जाएगा, ठीक है। तो इसको इसीलिए इसको काला कानून कहा गया। इसके अलावा जलियांवाला बाग हत्याकांड, नरसंहार इसी के टाइम पे हुआ। 13 अप्रैल 1919 को तेज बहादुर सप्रू और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी हो गई थी। उनको गिरफ्तार करके ले गई थी अंग्रेज जो पुलिस है वो। तो ये लोग गैदर हुए यहाँ पे जलियांवाला बाग में बैसाखी मनाने के लिए और बातें होने लगी तेज बहादुर सप्रू और सैफुद्दीन किचलू के बारे में। ये बात जनरल डायर को पता चली, वो पूरी की पूरी आर्मी लेके आ जाता है और अंधाधुंध पूरी जो भीड़ होती है उस पर गोलियां चला देता है। 3 से 4 हज़ार लोग मारे जाते हैं, ठीक है। और जबकि अंग्रेज़ों का अकॉर्डिंग क्या था, हज़ार लोग ही मारे गए थे, कम नहीं आंकड़ा दिया गया था। इसकी जांच के लिए हंटर आयोग बनाया अंग्रेज़ों ने और जनरल डायर को एकदम क्लीन चिट दे दी कि भाई जनरल डायर तो बिल्कुल ठीक काम किया उसने तो गोली चला के, ये लोग तो राष्ट्र के विरुद्ध मतलब जो है अंग्रेज़ सरकार के विरुद्ध क्या थे, प्लानिंग कर रहे थे, इसलिए अंग्रेज़ मतलब जनरल डायर ने इनको मार के एकदम ठीक काम किया है, ठीक है। इसके अलावा असहयोग आंदोलन इनके टाइम पे शुरू हुआ 1 अगस्त 1920 को, ठीक है। किसने शुरू किया? महात्मा गांधी ने शुरू किया था, बाद में ये फेल कर गया चौरी चौरा हत्याकांड के बाद में, है ना। उसके बाद खिलाफत आंदोलन 1919 में इसी इन्हीं के टाइम पे शुरू हुआ। खिलाफत आंदोलन में पता ही है कि ब्रिटेन ने जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में टर्की को हरा दिया तो उसको बोला कि अब खलीफा अलीफा का पद नहीं चलेगा। खलीफा क्या था? एक एक सबसे बड़ा इस्लामिक लीडर जिसकी सारे बात बात सारे लोग मानते थे, तो जब उसका पद ही ख़त्म कर दिया गया तो सारी दुनिया के मुसलमान नाराज़ हो गए, तो भारत के मुसलमान भी नाराज़ हो गए। गांधी जी ने इस मूवमेंट को सपोर्ट कर दिया ताकि जो भारतीय मुसलमान हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग आंदोलन में जुड़े, ठीक है। इसके अलावा सैडलर आयोग बनाया गया। सैडलर आयोग ने आके कहा कि भाई जो स्कूली शिक्षा है, स्कूली एजुकेशन है, वो ट्वेल्थ तक होगी, ट्वेल्थ के बाद ही कोई ग्रेजुएशन करने जाएगा और जो ग्रेजुएशन की डिग्री होगी वो तीन साल की होगी, ठीक है, सैडलर आयोग। इसके अलावा डी के कर्वे ने पहला महिला विश्वविद्यालय खोला इन्हीं लॉर्ड चेम्सफोर्ड के टाइम पे, इसको नोट कर लीजिए। चलिए। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो viceroy है वो है लॉर्ड रीडिंग, और ये 1921 से लेके 1926 तक भारत का viceroy रहा। इसे भारत का सबसे पढ़ा लिखा viceroy भी माना जाता है, क्योंकि ये जो ब्रिटेन है वहाँ के सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, चीफ जस्टिस भी रह चुका था, ठीक है। तो इसके बारे में जो चीज़ें हैं, फेमस चीज़ें, कि पहला viceroy, पहला और अंतिम viceroy जो यहूदी था, ठीक है, पहला और अंतिम viceroy ऐसा यहूदी था, यानी कि इससे पहले जितने भी viceroy हैं, इससे बाद जो जितने भी viceroy होंगे वो सारे क्रिश्चियन थे, बट ये यहूदी था, ठीक। इसके अलावा ब्रिटेन का मुख्य न्यायाधीश रह चुका था ये पर्सन, ब्रिटेन का। ब्रिटेन का मुख्य न्यायाधीश रह चुका था, ठीक है। इसके अलावा इसने बनाई एक एकवर्थ समिति, ठीक है, कमेटी। हाँ तो इससे पहले क्या होता था, जो रेल बजट है, ठीक है, और आम बजट है है ना अलग अलग आता था, है ना, सॉरी एक आता था, एक इंडिया का सिर्फ एक बजट होता था, उसी में रेल वगैरह के लिए, किराए वगैरह के लिए, उसके खर्चे वगैरह के लिए पैसा आवंटित होता था और उसी में अन्य चीज़ों के लिए पैसा आवंटित होता था। जब ये आया, इसने एक बार कमेटी बनाई और एक बार कमेटी की रिकमेंडेशन अनुशंसा के आधार पर रेल बजट को, को आम बजट से अलग कर दिया, अलग कर दिया, ठीक है। बाद में जब आ, ये चलते रहा चलते रहा चलते रहा एंड 2017 में इसको रेल बजट को और आम बजट को दोबारा से एक कर दिया गया। अब देखा, आपने देखा होगा कि कोई भी रेल बजट नहीं आता है, रे आम बजट के साथ ही क्या आता है, रेल बजट आता है, ठीक है। इसके अलावा इसके टाइम पर ली आयोग का गठन किया गया, ली कमीशन, ली आयोग का गठन कब किया गया, 1926 में, ठीक है। एक बार कमीशन थी उन्नीस सौ चौबीस, चौबीस में, ठीक है। ली आयोग का गठन किया गया और उसको बोला गया कि भाई देखो कि भारत में जो सिविल सर्विसेज है उसको कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ली आयोग ने अपनी जो रिकमेंडेशन है उन्होंने दी कि हाँ, उन्होंने कहा बिल्कुल करा सकते हैं। अब जो इससे पहले क्या होता था, है ना, भारत का कोई भी बंदा अगर सिविल सर्विस में सिलेक्ट होता है तो उसको एग्ज़ाम देने के लिए सिविल सर्विस का कहाँ जाना पड़ता था, लंदन जाना पड़ता था, ठीक है, है ना। जो आज अगर हम देखें तो सिविल सर्विस क्या है, I A S I P S, ना, तो I A S I P S का एग्ज़ाम देने के लिए सिविल सर्विस लंदन जाना पड़ता था। तो ये गरीब लोगों की पहुँच से बहुत बहुत ज़्यादा बाहर हो गया था, ठीक है, है ना। सुभाष चंद्र बोस जो गए थे, जिनकी ऑल इंडिया रैंक सेकंड आई थी सिविल सर्विसेज में, वो कहाँ गए थे पेपर देने, वो पेपर देने लंदन गए थे, ठीक है। तो ली आयोग का जब गठन किया गया तो इसने अनुशंसा की कि भाई एक लोक सेवा आयोग बनाओ, आयोग जिसको आज हम जानते हैं यूपीएससी के नाम से, ठीक है, यूपीएससी बनाओ। और जब यूपीएससी का ये काम होगा कि वो भारत में सिविल सर्विसेज की जो एग्ज़ाम है उसको कंडक्ट कराएगा, ठीक है। तो ये तीन मेजर काम थे जो इनके टाइम पर हुए थे, ठीक है। तो लॉर्ड रीडिंग के बारे में पहला और अंतिम viceroy जो यहूदी था, यानी कि रीडिंग यहूदी था, रीडिंग यहूदी था। ब्रिटेन का मुख्य न्यायाधीश रह चुका था, एकमात्र ऐसा पर्सन था जो ब्रिटेन का चीफ जस्टिस रह चुका था, ठीक है। तो दो अचीवमेंट, तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया है एग्जाम में कि भारत का एकमात्र यहूदी viceroy कौन था? तो आंसर था लॉर्ड रीडिंग। ठीक है, ब्रिटेन का भारत का एकमात्र viceroy जो ब्रिटेन का मुख्य न्यायाधीश भी रह चुका था, तो कौन था वो? लॉर्ड रीडिंग। ठीक है, इसके टाइम पे दो कमेटियां बनाई गई थी, एकमत कमेटी और ली कमेटी। ठीक है, एकमत कमेटी का गठन इसने इसलिए किया क्योंकि ये जो रेल बजट था उसको आम बजट से अलग करना चाहता था, है ना, कि रेल बजट एक अलग आए और आम बजट अलग आए, है ना। एकमत कमेटी ने रिकमेंड की कि हाँ कर सकते हैं, तो रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया इसी के टाइम पे। फाइनली आके 2017 में रेल बजट को आम बजट में मिला दिया गया। ठीक है, इसके अलावा ली आयोग का गठन 1926 में किया गया था। मेन एम क्या था, ये ऐसी संभावनाएं तलाशना कि क्या भारत में सिविल सेवा का एग्ज़ाम कराना संभव है, है ना। तो ली आयोग ने कहा ठीक है करा सकते हैं, पहले इसके लिए आपको लोक सेवा आयोग बनाना पड़ेगा, यूपीएससी बनाना पड़ेगा, जो भारत में सिविल सेवा की जो परीक्षा है वो थ्रू आउट इंडिया कराएगा। ठीक है, तो ये लॉर्ड रीडिंग था, इसको नोट कर लीजिए। चलिए, लॉर्ड इरविन, ये रहा 1926 से लेके 1931 तक भारत का viceroy. ठीक है, तो इसके टाइम पे जो सबसे मेजर काम था वो क्या हुआ, वो सभी ने अवज्ञा आंदोलन आंदोलन 1930 में शुरू हुआ। दांडी मार्च आपने सुना होगा। तो 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया, बट इस, इसको आंदोलन को शुरू करने से पहले आ, गांधी जी ने अंग्रेज़ों के सामने कुछ मांगे रखी। ठीक है, उन्होंने कहा कि भाई देखो, कोई वो मांगे कुछ इस प्रकार थी कि जितने भी राजनीतिक कैदी हैं, राजनीतिक कैदी मतलब जो धरना वरना करते रहे और पुलिस उनको उठा के ले गई, ठीक है, तो कम से कम ऐसे कैदियों को रिहा कर दो। ठीक है, दूसरा कि आपने नमक बनाने पे जो है कि प्रतिबंध लगा सक लगा दिया है, कम से कम जो कोस्टल एरिया में रहने वाले लोग हैं उनको इतनी छूट दो कि वो अपने यूज का नमक खुद बना पाए, है ना। यानी कि आ, अपने यूज़ का जो नमक है वो खुद बना पाए। अब देखिए, वो ट्रेड की बात नहीं कर रहे थे कि भाई घर घर में यूज़ करने के लिए नमक खुद बना पाए, है ना। तो फाइनली इनकी जो मांगे हैं वो रिजेक्ट कर देता है इरविन और ये शुरू कर देता है सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में, ठीक है ना। कैसे शुरू होता है? नमक को बहाना बनाते हैं और कहाँ चले जाते हैं? 12 मार्च को साबरमती से डांडी तक की यात्रा करते हैं। डांडी में 6 मार्च को जाके नमक बनाते हैं और जो नमक कानून है उसको तोड़ देते हैं। न, नमक कानून क्या कहता था कि भाई पर्सनली नमक बनाना जो है कानूनन अपराध है, ठीक है, ब्रिटेन के खिलाफ एक तरह का विद्रोह है। तो इन्होंने नमक का नमक जाके बनाया, है ना, और सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया। फाइनली बहुत सारे लोगों ने कोशिश की कि भाई इनकी जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो ख़त्म हो और इनकी मांगें भी मान ली जाए। फाइनली क्या होता है, गांधी इरविन समझौता हुआ। कब होता है गांधी इरविन समझौता? 5 मार्च 1931 को, ठीक है, जहाँ इनकी जो मैक्सिमम मांगे हैं वो मान ली जाती हैं, ठीक है। और जब समझौता हुआ तो ये गांधी और इरविन जब मिले थे तो इन, इनके मिलने को बोला था दो महात्माओं का मिलन। किसने बोला था? गांधी इरविन समझौते के दौरान जब दोनों मिले थे तो दोनों के मिलने को दो महात्माओं का मिलन कहा गया। दो महात्माओं का मिलन किसने कहा? सरोजिनी नायडू ने, ठीक है। इनके काल में जो जो दो मेजर चीज़, एक मेजर चीज़ और ये हुई थी कि साइमन कमीशन भारत आया, ठीक है, साइमन कमीशन भारत आया और किस लिए आया था? जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार थे 1919 के, उनका रिव्यू करने आया था कि वो ठीक से इम्प्लीमेंट हो गए हैं या ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं हुए हैं। कब आया था ये? 1928 में, 5 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया। दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई, साइमन कमीशन कब बना था? तो साइमन कमीशन 1927 में बना था, नवंबर 1927 में, ठीक है। और भारत कब आया वो? 5 फरवरी 1928 को, 1928 में भारत आया। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे, है ना। तो रिव्यू करने आया था, किसका रिव्यू करने आया था? जो भारत शासन अधिनियम 1919 था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार थे, उसका रिव्यू करने आया था कि ये सही से चल रहा है या नहीं चल रहा है। इसी टाइम पे, इनके टाइम पे जो भारत सचिव थे, कौन थे? भारत सचिव कौन थे? बर्किनहेड।
तो इंडियन से बड़ा नफरत करते थे ये, बड़ा इंडियंस को बड़ा इन्फीरियर सोचते थे और इन्हें बोल दिया कि इंडियंस को तो तमीज़ ही नहीं है कुछ भी, है ना, और क्या इंडियन शासन चलाएंगे, क्या अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, है ना। तो इनकी कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाली बात को लोगों ने सीरियसली ले लिया और मोतीलाल नेहरू, नेहरू ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के पिता, उन्होंने सात लोगों के साथ मिलकर एक रिपोर्ट बनाई 1928 में, जिसको बोला गया नेहरू रिपोर्ट। अभी नेहरू रिपोर्ट क्या थी एक तरह से कि जब बर्कनहेड ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन बना, अब इंडियन जो लोग हैं, इंडियन लोग जो हैं वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना सकते हैं ना, कैसे नहीं बना सकते, हम बना के दिखाएंगे ना कॉन्स्टिट्यूशन आपको, ठीक है। तो ये नेहरू रिपोर्ट कुछ नहीं थी, एक तरह का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का एक मसौदा था, एक ड्राफ्ट था, ठीक है। इसमें बहुत सारी मांगें की गई थी, जैसे इन्होंने पहली मांग इनकी की थी भारत को डोमिनियन स्टेटस दिया जाए। डोमिनियन स्टेटस क्या होता है कि जो सुप्रीम पावर है वो तो ब्रिटेन के हाथ में रहेगी, बट जो गवर्नमेंट है वो इंडियंस की रहेगी, ठीक है। तो डोमिनियन स्टेट यही होता है। उस समय जब जवाहरलाल नेहरू जैसे लोग, युवा यूथ एंड सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग क्या कर रहे थे कि पूर्ण स्वराज की मांग चल कर रहे थे, कह रहे हैं डोमिनियन स्टेट से काम नहीं चलेगा, हमें चाहिए पूरी लिबर्टी, है ना, हम इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, नो डोमिनियन स्टेट, क्यों ब्रिटेन हमें कंट्रोल करेगा, है ना। तो उन लोगों ने क्या करा, नाराज़ होके इस्तीफा दे दिया, इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया लीग बना लिया। इसके अलावा इस रिपोर्ट का जो दूसरा पॉइंट कहता था कि भारतीयों को, सारे भारतीयों को फंडामेंटल राइट्स दिए जाएं, ठीक है, मौलिक अधिकार दिए जाएं, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी ड्यूटीज़ के बारे में भी बात करी गई कि सरकार कैसे काम करेगी, है ना, कितना कंट्रीब्यूशन होगा अंग्रेज़ों का सरकार में और कितना कंट्रीब्यूशन होगा भारतीयों का इस सरकार में। तो इस तरह की जो बातें हैं इसमें की गई थी। तो फाइनली क्या हुआ कि लॉर्ड इरविन ने कहा कि ठीक है, डोमिनियन स्टेट दे देंगे, है ना। तो इसी को जब बाहर इरविन ने कहा, इसी को कहा गया दिवाली घोषणा। दिवाली घोषणा किसके द्वारा की गई थी? इरविन के द्वारा की गई थी। इसको अक्टूबर घोषणा भी कहते हैं, अक्टूबर घोषणा भी कहते हैं कि भाई कोई बात नहीं है, चल अगर आपको चाहिए तो ले लो डोमिनियन स्टेटस, हमें क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। इसके अलावा व्हिटले कमीशन भी बनाया गया इनके टाइम पे, इसको रैप कर देते हैं।
1929 में विटले कमीशन बनाया गया। विटले कमीशन किससे रिलेटेड था? मजदूरों से रिलेटेड था कि भाई मजदूरों को न्यूनतम कितनी आय मिलनी चाहिए, कितने घंटे उनसे काम कराया जाए, क्योंकि अंग्रेज़ रहते थे यहाँ पे और अंग्रेज़ी कंपनियाँ थी, तो वो जो भारतीय लोग थे जो वहाँ मजदूरी करने जाते थे उनको एज ए स्लेव ट्रीट करते थे। तो उन मजदूरों की दशा को सुधारने के लिए विटले कमीशन बनाया गया था, ठीक है। इसके अलावा एक एज ऑफ कंसेंट वाला अधिनियम भी आया था जिसको कहा कहा जाता है शारदा अधिनियम। शारदा अधिनियम 1929 में। शारदा अधिनियम क्या कहता था कि भाई जो लड़के लड़की की शादी करने की जो उम्र है, ठीक है, उसको डिफाइन करता है। और इसने शारदा अधिनियम लाया गया कि उसने डिसाइड किया कि शादी करने की उम्र लड़कियों के लिए, लड़की की उम्र कितनी होनी चाहिए तब शादी कर सकते हो, चौदह साल, ठीक है। और लड़के की उम्र कितनी होनी चाहिए, लड़के की जो उम्र है वो होनी चाहिए अठारह साल, अठारह साल की उम्र होनी चाहिए, ठीक है। तो ये जो मेजर डेवलपमेंट थे वो हुए थे। हाँ, एक मेजर डेवलपमेंट एक ये भी हुआ था लॉर्ड इरविन के टाइम पे 1928 में सेंट्रल असेंबली में बम फेंका गया। किसके द्वारा? सेंट्रल असेंबली में बम फेंका गया किसके द्वारा? भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर दत्त के द्वारा। क्या था कि ऐसा नहीं कि बम फेंकने का उद्देश्य किसी को मारना था, ठीक है। अगर मारना होता तो उस समय सारे लोग प्रेजेंट थे सेंट्रल असेंबली में, बहुत सारे लोग मारे जाते हैं ना, और उनमें हमारे जो महत्वपूर्ण नेता सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू जैसे लोग भी बैठे हुए थे उस समय सेंट्रल असेंबली में। तो बम फेंकने का जो उद्देश्य था वो किसी को मारना नहीं था, और वो बम भी आर डी एक्स वाले नहीं थे कि बहुत बड़ा धमाका हुआ पूरा सेंट्रल हॉल हो जाए, वो धमाके वाले बम थे, केवल आवाज़ वाले, ठीक है। जिसको जिसको भगत सिंह ने बोला था कि ये बहरों के को आवाज़ सुनाने के लिए हैं ये बम, हम किसी को मारना नहीं चाहते, बहरों को आवाज़ सुनाने के लिए। तो यहीं से इनको अरेस्ट किया गया। बाद में लेटर ऑन भगत सिंह को कब तेईस मार्च 1931 को फांसी दे दी गई थी, ठीक है। तो ये एक मेजर डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है। चलो इसको नोट कर लो एक बार।
ठीक है, तो एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। लॉर्ड इरविन 1926 से 1931, है ना, इनके टाइम पे भारत सचिव थे बर्किनहेड, है ना। सब सबसे पहला जो मेजर डेवलपमेंट इनके टाइम पे हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया। गांधी जी ने इनसे मांगे रखी कि मांगे मान लो हमारी, है ना, इन्होंने नहीं मांगी तो गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था कि भाई अंग्रेज़ों की बात नहीं माननी है, अब जो ये बोलो उसके अपोजिट काम करना है, है ना। अपोजिट काम किया गया, दांडी में जाके नमक बनाया गांधी जी ने, है ना। इसके अलावा साइमन कमीशन आया भारत में, है ना। साइमन कमीशन आया रिव्यू करने के लिए भारत उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम का, पाँच फरवरी 1928 को, ठीक है। इसी बीच में एक स्टेटमेंट आता है भारत सचिव बर्कनहेड का कि भारतीयों को कोई तमीज़ वगैरह नहीं है, पढ़े लिखे लोग नहीं है, वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन कैसे खुद बनाएंगे, ठीक है। मोतीलाल नेहरू जो जवाहरलाल नेहरू के पिता थे, उन्होंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्ट उन्होंने बनाया जिसको नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। 1928 में पब्लिश हुआ, जिसमें अंग्रेज़ों से डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी, फंडामेंटल राइट्स की मांग की गई थी, है ना, गवर्नमेंट्स के राइट की मांग की गई थी, है ना। इसके बाद बहुत सारे लोगों ने क्या था कि नेहरू रिपोर्ट से नाराज़ होकर उससे अलग हो गए थे, जैसे जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, ये लोग फुल फ्रीडम चाहते थे, है ना, complete independence, do no if and but about independence, है ना, कोई डोमिनियन स्टेट नहीं चाहते थे। इसके अलावा 1928 में सेंट्रल असेंबली में बम फेंका भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त ने, यहीं से इनको अरेस्ट कर लिया गया, बाद में इनको फांसी दे दी गई। इसके अलावा उन्नीस सौ उनतीस में व्हिटले कमीशन बनाया गया, है ना। व्हिटले कमीशन किससे रिलेटेड था? मजदूरों से रिलेटेड था कि मजदूर कितने घंटे काम करेंगे, उनको कितना मेहनताना मिलेगा, इस सब के बारे में डिस्कस करता था व्हिटले कमीशन। इसके अलावा लास्ट में शारदा अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस में इनके द्वारा लाया गया और जिसके द्वारा डिसाइड किया गया कि भाई लड़के और लड़कियों की शादी करने की उम्र कितनी होनी चाहिए। तो उन्होंने लड़कियों की शादी करने की जो उम्र बताई वो चौदह साल बताई, लड़के की जो उम्र बताई अट्ठारह साल बताई, ठीक है। तो ये थे हमारे viceroy इरविन, है ना। इसके अलावा जो है अब लॉर्ड वेलिंगटन आएंगे, लिनलिथगो आएंगे और बेबल आएंगे, बाद सबसे लास्ट में जो है माउंटबेटन आएंगे। हमारे चार viceroy रह गए, है ना, इनको डिस्कस करते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.